चलिए आगे बढ़ते हैं। रायपुर से अगली खबर है, जहां पर CM Vishnudeo Sai आज शिक्षा विभाग की बैठक लेने वाले हैं। बैठक दोपहर 12 बजे से शुरू होगी और बैठक से पहले नए कानून के संबंध में कंपेडियम का विमोचन भी किया जाएगा। तो दोपहर 12 बजे सीएम हाउस में बैठक होने वाली है शिक्षा विभाग की। हमारे सहयोगी राजेश निषाद लगातार बने हुए हमारे साथ। राजेश, ये बैठक दोपहर 12 बजे से इसकी शुरुआत होगी, क्या कुछ मुख्य एजेंडा होगा?
बिल्कुल निश्चित तौर पे देखिए, मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय के निवास पे आज शिक्षा विभाग की बैठक होने जा रही है और खुद मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय इस बैठक की अध्यक्षता करेंगे। चूंकि देखिए, शिक्षा मंत्री इस्तीफा दे चुके हैं, चूंकि बृजमोहन अग्रवाल सांसद का चुनाव लड़े, उसके बाद उन्हें जो नियम है, नियम के मुताबिक उन्हें इस्तीफा देना पड़ा, लेकिन जो शिक्षा मंत्री का पद है अभी भी रिक्त है। ऐसे में ऐसी स्थिति आने पे खुद मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ऐसे पद को संभाल सकते हैं। यही वजह है कि शिक्षा मंत्री का दायित्व भी मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय के पास मौजूद है। ऐसे में देखिए, आज एक महत्वपूर्ण बैठक स्कूल शिक्षा विभाग की रखी गई है, जिसमें मुख्य चूंकि देखिए स्कूल शिक्षा सत्र की शुरुआत हो गई है, इसके साथ साथ हायर एजुकेशन की भी शिक्षा सत्र की शुरुआत हो चुकी है, तो इसमें कई तरह के जो मुद्दे हैं जिसे लेकर के मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय तमाम अफसरों को दिशा निर्देश दिए जा सकते हैं। चूंकि देखिए, हालांकि पहले ही स्कूल शिक्षा विभाग की ओर से कई स्कूलों को खोलने से पहले ही मरम्मत के निर्देश दिए गए थे। साथ साथ जो बहुत से ऐसे स्कूल हैं जहां पे शिक्षकों की कमी है, तो उन तमाम चीजों को लेकर के भी कई महत्वपूर्ण चर्चा होने की संभावना है। हालांकि देखिए, स्कूल शिक्षा विभाग की बैठक से ठीक पहले ही जिस तरह आज पूरे देश में नए कानून जो है वो प्रभावी हो जाएंगे, तो उस नए कानून के संबंध में आज मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय भी कंपेडियम का विमोचन भी करने जा रहे हैं।
जी
करीब 11 बजे के आसपास मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय नवीन कानून का कंपेडियम का विमोचन करेंगे। जी।
ठीक है राजेश निषाद, आप नजर बना के रखिएगा। बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी के लिए। तो छत्तीसगढ़ में क्योंकि शिक्षा मंत्री पद से बृजमोहन अग्रवाल ने इस्तीफा दे दिया है, तो अब ये जो भार है ये मुख्यमंत्री के पास है और मुख्यमंत्री आज शिक्षा विभाग को लेकर महत्वपूर्ण बैठक करने जा रहे हैं।